कुछ लोगों के कमेंट आए थे कि जैसे इस समय रिले का जो चिपक जाना होता है या स्पार्क हो जाना, जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल ले सकते हैं कि जैसे यहाँ पर देखें ये रिले चिपका हुआ है पूरी तरीके से। जैसे यहाँ पर देखें अगर रिले अंदर से ऑन भी होगा तो इसी तरीके से ये देखिए ये पूरी तरीके से इसमें बिल्ड हो गया है, यानी जैसे बिल्डिंग कहते हैं स्पार्क होके उसमें ज्वाइंट हो गया है फिक्स। अब इसे देखिए अगर रिले ऑन भी होगा तो भी ये छूटेगा नहीं, यानी रिले काम करेगा तब भी ये जो है परमानेंट यहाँ या इस पर पूरी तरीके से चिपका रहेगा। अब इसे हम देखिए प्रेशर देते हैं और इसे छुड़ाते हैं। देखिए इस समय ये रिले इसी तरीके से वर्क करता है, लेकिन अब इसको हम दबा के छुड़ाते हैं। अब देखिए ये पूरी तरीके से छोड़ दिया। अब बीच वाले पॉइंट को हम प्रेस करते हैं, अब देखिए ये पूरी तरीके से वर्क कर रहा है। इसी तरीके से आप देखेंगे तो ये रिले जैसे नए नए रिले भी स्पार्क हो जा रहे हैं। ऐसा क्यों?
इसका कुछ रीज़न है, जहाँ पे वोल्टेज बार बार जो है ऊपर नीचे होता है वहाँ पे ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है, जिसके लिए यहाँ पर दिखा दें ये कैपेसिटर का मेथड भी कुछ स्टेबलाइज़र में यूज हुआ है। जिस जैसे यहाँ पर देखें पॉइंट टू टू ढाई सौ वोल्ट और यहाँ पर थ्री के थ्री ढाई सौ वोल्ट, ऐसे दो पैरेलल में दो दो करके अभी हम आगे आपको दिखाते हैं कि कैसे इसको लगाया जाएगा और इसके अलावा क्या मेथड है कि जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सके। मेरे समझ से जहाँ तक है, जो मुझे समझ में आ रहा है उस चीज़ को मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। आगे भी और डिटेल में दिखाते हैं कि जैसे यहाँ पर देखें ये रिले का पोल है और ये एनओ है, ये एनसी है, इसी तरीके से इसमें भी है, ठीक है। अब इसी पे ये
अब यहाँ पर देखें मैंने चार रिले यूज किया है और चारों रिले का जो कनेक्शन है उसको हम डिटेल से बताते हैं कि इसे कैसे हमको कनेक्शन करना है, जो कि ये बिना ट्रांसफार्मर के जो कनेक्शन होते हैं, जैसे रिले ऑन ऑफ और रिले पे लगने वाले कैपेसिटर और जो इसके प्रोटेक्शन है जिससे रिले हमारा स्पार्क ना हो उसके लिए और क्या करना है उसको हम आज आपको इस वीडियो में बताते हैं। सबसे पहले आप समझें एक रिले है, रिले में पोल है और ये है एनसी, ये नॉर्मल कनेक्टिंग है जो इससे जुड़ा रहता है जब रिले ऑन नहीं होता है उस समय, और जब इसमें पॉजिटिव और इसमें नेगेटिव हो जाता है तो रिले ऑन हो जाता है। ऑन होने के कंडीशन में ये पोल इससे एनओ से कनेक्ट हो जाता है, ये ओपन हो जाता है यानी डिसकनेक्ट हो जाता है, तो इसका कनेक्टिंग इससे हो जाता है। यही रिले का काम है। अब इसके बारे में समझते हैं कि कोई भी कॉयल कहीं भी लगा हो तो उसमें कॉयल का जो काम है उसको आप यहाँ पर समझें। जैसे यहाँ पर प्लस और यहाँ पे माइनस जब दिया जाएगा तो इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, ठीक है। उस मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा जो अंदर लगा इस इसमें रिले में जो इसकी कनेक्टिंग होती है पोल से, अब यहाँ पर देखें, ये रिले है, रिले में एक कॉयल है, कॉयल का एक कनेक्शन जो ब्लू कलर से यहाँ पर लगा हुआ है, एक वायर ये है, एक वायर ये है, ठीक है। इसी में प्लस और माइनस की सप्लाई आती है और इसमें एक मैग्नेट फील्ड बनता है और इसी मैग्नेट फील्ड के द्वारा ये इसे खींचता है अपनी तरफ, जिससे ये क्या होता है, ये जाके ये इससे कनेक्ट हो जाता है। ये है एनोपोल, ठीक है। ये है एनसी। एनसी यानी जब ये रिले ऑन नहीं होता है, इसमें सप्लाई नहीं आती है, यानी एक सप्लाई नहीं आएगी, पॉजिटिव हमेशा रहेगा। जब इसमें जैसे निगेटिव आएगा, ये रिले तुरंत मैग्नेटिक फील्ड बनेगा और ये खींच लेगा अपनी तरफ, ठीक है। अब ये जैसे ये अपनी तरफ इसे खींचेगा तो ये इससे कनेक्ट हो जाएगा, इससे डिसकनेक्ट हो जाएगा। ये है एनसी पोल। यहाँ बैक साइड में देखेंगे स्प्रिंग लगा हुआ है जो इसकी बैलेंसिंग का काम करता है, जो इसका खींचने का जो इसका प्रेशर है इसे ये बैलेंस करता है, ठीक है, एक कॉमन रूप से। क्योंकि जब ये ऑन होता है तो इस समय इसका काम होता है इसी स्प्रिंग की तरह, जैसे स्प्रिंग इस समय इसको खींचकर यहाँ पर टच किया है, अगर ये स्प्रिंग ये स्प्रिंग हटा दिया जाए तो ये अपने आप नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो ये स्प्रिंग इस समय काम कर रहा है, ये नॉर्मल के समय, और बाद में जब ये इसमें सप्लाई आएगी तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स मेथड के द्वारा इसे ऑन किया जाएगा, तो उस समय क्या होगा, ये अपनी तरफ खींच लेगा। अब इसी ऑन ऑफ के समय इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है इस कॉयल में, कोई भी कॉयल हो उसमें ऑन ऑफ के समय जो है, ऑफ के टाइम जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है उसमें एक वोल्टेज जनरेट होता है, उसे समाप्त करना ज़रूरी होता है जब ऑफ किया जाए उस समय। अगर इसे ऑफ नहीं किया जाएगा तो ये कुछ मिली सेकंड के लिए, कुछ नैनो सेकंड के लिए ये मैग्नेट बना रहेगा, यानी वहाँ से जो सिस्टम से इसको ऑर्डर आ जाएगा ऑफ के लिए, लेकिन ये कुछ नैनो सेकंड के बाद इसे डिसकनेक्ट करेगा। उस समय क्या होगा, इसका जो स्पीड स्लो हो जाएगा, क्योंकि तुरंत ये जैसे मैग्नेट बनता है तो इसे खींचेगा, लेकिन ये क्या है कि जब ये डिस्कनेक्ट होगा तो भी इसमें कुछ मैग्नेट बना रहेगा, तो इससे ये ऊपर नहीं जा पाएगा, जो कि स्प्रिंग इसे ले जाने के मैनुअल रूप से काम करता है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मेरे समझ से जहाँ तक है ये मेथड काम करेगा। अभी आगे हम और बताते हैं आपको। अब इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ऑफ टाइम यहाँ पर एक डायोड लग जाए, यानी ये जैसे कॉयल है इसका, तो ये है इसका पॉजिटिव और ये है इसका नेगेटिव। जब ट्रांजिस्टर ऑन होगा तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा और पॉजिटिव ऑलरेडी पहले से यहाँ रहता है। इस समय यहाँ पे ये कैथोड और यहाँ पे एनोड करके 4007 डायोड को लगाया जाए तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, जो कि कुछ इस तरीके से है।
अब यहाँ पर देखें, एक एक रिले का एक एक डायोड यहाँ पर लग गया है, ठीक है। इसी तरीके से अगर इसे जो है लगा दिया जाए तो ये प्रॉब्लम जो स्पार्क वाला है कुछ हद तक ये समाप्त किया जा सकता है। इसे हम दिखाते हैं, ये मेथड पहले की टेक्नोलॉजी में यूज किया गया था और कुछ सर्किट में ये ऑलरेडी लग के डायोड आता था पहले, लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी का डेवलप बढ़ता गया तो उस उस समय क्या है, कुछ ऐसे सिचुएशन थे जैसे मान लीजिए सर्किट में नहीं था तो ये मैनुअली जब असेंबल होता था तो मैनुअली इसे लगा लिया जाता था, लेकिन इसे नहीं लगाया गया। तो जहाँ जहाँ नहीं लगाया गया वहाँ वहाँ प्रॉब्लम देखने को मिलता है। जहाँ कांस्टेंट सप्लाई है वहाँ तो ये प्रॉब्लम स्पार्क नहीं मिलेगा, लेकिन कहीं अगर वोल्टेज अप डाउन ज़्यादा ड्रॉपिंग है और बार बार वहाँ पे वोल्टेज का अप डाउन होना, रिले का ऑन ऑफ होना जितना ज़्यादा होगा उस एरिया में, उस उस कंडीशन में यहाँ पे रिले स्पार्क देखने को ज़्यादातर मिलेगा। और इस दो मेथड से, एक कैपेसिटर और एक डायोड के मतलब मेथड से इस प्रॉब्लम को अधिकतर अधिक मतलब अधिकतम समाप्त किया जा सकता है। ये प्रॉब्लम को ज़्यादातर समाप्त किया जा सकता है। एक और मेथड है जो है इस कैपेसिटर का, ये जो पीएफ लगा हुआ है, इस कैपेसिटर के द्वारा भी जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। जैसा कि कई कंपनियां इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस कैपेसिटर को यूज़ किए हैं, लेकिन हम जहां तक देखे हैं कि ये लगने के बाद भी रिले स्पार्क मिला है। अब यहाँ पर देखें, ये फाइव के वी ए के लिए हमने जो है इसे कॉमन रूप से डिज़ाइन किया है। और ये जो है जैसे लिप गार्ड में देखे होंगे, लुमिनस के और भी कई स्टेबलाइज़र है जहाँ पे ये लगा आपको देखा गया, मतलब देखे होंगे कि जैसे थ्री के थ्री ढाई सौ वोल्ट और ये यहाँ पर थ्री के थ्री ढाई सौ वोल्ट पैरेलल में दो, जैसा कि हम अभी आ, आगे आपको दिखाएं इस कैपेसिटर के बारे में। तो ये जैसे पहला फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, यानी यहाँ पे स्टार्टिंग होगी, ठीक है। चाहे चाहे नाइन्टी हो, चाहे सिक्सटी हो, चाहे फिफ्टी फाइव वोल्ट मिनिमम हो। यहीं पे इस कैपेसिटर को इस इस टाइप से लगाया जाएगा, जैसा कि यहाँ पर हमने इसे लगाकर कॉमन रूप से दिखाया है। इसलिए क्योंकि अगर मैं इसका इंटरनल डायग्राम बनाता तो उसमें थोड़ा कंफ्यूजन था, ये ऊपर से क्लियर रहेगा, इसलिए क्योंकि ये पोल है और ये एनसी पॉइंट है, ये एनओ है। अब एनओ से जैसे दो कैपेसिटर लगे हुए हैं और यहाँ ये पोल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये इससे हो गया एनओ से, फिर यहाँ पर एनसी और पोल से जुड़ा हुआ एक कैपेसिटर है जो कि यहाँ पर लगा हुआ है, यानी ये कॉमन से
इसे कॉमन कर लिए हैं पोल को, तो यहाँ से ये दो कैपेसिटर और यहाँ से ये एक कैपेसिटर। फिर यहाँ सेकंड पे आते हैं तो पोल से एनओ पे केवल दो कैपेसिटर, वो भी पैरेलल में। फिर यहाँ पर थर्ड पोजीशन पे आते हैं रिले के, तो यहाँ पोल से यहाँ पर एक कैपेसिटर जो थ्री के थ्री ढाई सौ वोल्ट और दूसरा ये पॉइंट टू टू ढाई सौ वोल्ट, जैसा कि हम अभी दिखाएं आपको आगे। अगर फिर से देखना हो तो इस कैपेसिटर का देख सकते हैं, इसके आगे मैंने मैं दिखा चुका हूँ इसका कैपेसिटर को। तो ये है एनसी से जुड़ा। अब यहाँ पर ये आउटपुट है, यहाँ पे कोई भी कैपेसिटर नहीं लगा है, ठीक है। ये ये उस समय काम करता है जब ये जैसे यहाँ पे पोल और एनसी से जुड़ा पॉइंट है और इस समय ये काम कर रहा है और, और, और आउटपुट यहाँ पर मिल रही है। अब जैसे ही ये रिले डिस्कनेक्ट होगा इस पॉइंट से और इससे स्टार्ट होगा, उस स्टार्टिंग के समय यानी डिस्कनेक्टिंग और स्टार्टिंग के समय ये उसके पहले यहाँ से कुछ वोल्टेज यहाँ पे पहुँच जाएगा, जिससे इसके पॉइंट के बीच में जो स्पार्किंग है वो एक हद तक वहाँ पे समाप्त किया जा सकता है, ठीक है। अब इसका एक एग्जांपल और दिखा देते हैं जो हमने वहाँ पर दिखाया है। जैसे यहाँ पर देखें, ये 18 वोल्ट का ये, ये, ये रिले है, इसमें देखें ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है। तो यहाँ पे कॉमन रूप से जो पॉजिटिव हर जगह पे तीनों रिले पे गया है, यहाँ पे लगा हुआ ये कैथोड है डायोड का, और दूसरा सिरा ये एनोड है, ठीक है। जो ऐसे देखेंगे ये ट्रांजिस्टर से जुड़ा हुआ है, जो एक ट्रांजिस्टर है यहाँ पे कलेक्टर से जुड़ा है और इसका एमिटर ग्राउंड है। जब यहाँ से पिन नंबर चौदह से आउट होता है इसका वोल्टेज ऑन का इस ट्रांजिस्टर को, तो इस समय क्या होता है, ये एमिटर टू कलेक्टर कनेक्टिंग हो जाता है, जिससे ग्राउंड यानी नेगेटिव सप्लाई यहाँ पे आ जाती है। और पहले से इसमें जो मौजूद हमारा पॉजिटिव सप्लाई है, ये पॉजिटिव नेगेटिव मिलके इस रिले को ऑन कर देते हैं, ठीक है। यही एक मेथड है जो मेरे समझ में आया और आप लोगों के साथ मैंने इस चीज़ को शेयर किया। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, और देखते रहिए।